तो दोस्तों अगर आप लोगों का भी अकाउंट यूनियन बैंक में हैं और आप लोग अपने डैबिट कार्ड का ट्रांजेक्शन पिन जो है भूल चुके हैं तो आज हम देखेंगे किस तरीके से आपको एक न्यू ट्रांजेक्शन पिन जनरेट करना है एक न्यू कार्ड में डाल देंगे तो आपके पास कुछ इस तरीके की स्क्रीन आएगी और आपको एक दो सेकंड वेट करना पड़ेगा और यहां पे आपको देखिए सेट एटियम पिन के उपर एक बर क्लिक कर देना है तो आपको यहां पे ओटिपी जनरेट के बटन के उपर एक ब होगा होगा तो जो भी आपने मुबाइल नंबर बैंक में रजिस्टर करा रखा है या बैंक में आपने दे रखा है सब्मिट करा रखा है उस मुबाइल नंबर के उपर आपके पास एक ओटीपी आया होगा ओटीपी कुछ इस तरीके का दिख रहा होगा आपको तो इस मैस card को कुछ उसी तरीके से डाल देना है मशीन में और इधर थोड़ा सा wait करना है वेट करने के बाद आपके screen पे जब यह आ जाएगा तो set ATM pin के उपर आपको एक और पर click कर देना है इस पर आपको OTP validate के उपर click करना है तो दोस्तों जो आपके मुबाइल पर message आया था और उस message में जो OTP दे रखा है उस OTP को यहाँ पर आपको enter करना है यह डाल देना है तो जैसे आप OTP वाला pin यहाँ पर डालेंगे तो उस के बाद आपको जो भी Pin set करना है वह पिन आपको यहाँ पर आपको इस इस चाफिन आपको जो new transaction pin है successfully change हो चुका है और आपको यहाँ पे receipt मिल जाएगी और आपको अपना debit card निकाल लेना है और आपको slip भी ले लेनी है ओके तो इसी केसे से तमारी वीडियो complete होती है अगर वीडियो अच्छे लगी तो like and subscribe करें थैंकियो for watching